Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स यहां पर हम डिस्कस करेंगे कि जूनियर ऐडेड हाई स्कूल भर्ती शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा है जो कि 18 अप्रैल को थी, वो परीक्षा जो है पंचायत चुनाव के कारण स्थगित हो गई थी। तो अब जो है न्यू डेट एग्जाम का जो है वो लगभग लगभग अनाउंस ही इसे समझिए, हालांकि ऑफिशियल मैं नहीं कहूँगा, लेकिन जिस तरीके से न्यूज़पेपर में दिया है यहाँ पर कंफर्म दे दिया है कि कब जो है परीक्षा कराई जा सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम पूरा आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बीच में छोड़कर जाएंगे तो शायद आपको न पता चल पाए, लेकिन यहाँ पर आप पूरा वीडियो जो है वीडियो के लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिएगा। और यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर जो है आज का न्यूज़पेपर अर्थात आज जो है वो है ग्यारह अप्रैल। ग्यारह अप्रैल के जो भी आप, आप न्यूज़पेपर देखेंगे दैनिक जागरण, तो दैनिक जागरण या फिर अमर उजाला या फिर इसके अलावा भी जो कोई भी न्यूज़पेपर होता होगा उसमें जो है ये दिया हुआ है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रदेश के 900 केंद्रों पर जो है होगी शिक्षक भर्ती परीक्षा। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा कि शिक्षक शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है ये हम बात कर रहे हैं जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती परीक्षा की, जो कि 18 अप्रैल को परीक्षा होना था लेकिन स्थगित कर दिया था पंचायत चुनाव के कारण। अब यहाँ पर हम न्यू एग्जाम डेट के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है प्रयागराज इलाहाबाद द्वारा प्रकाशित की गई है। यहाँ पर दिया हुआ है कि एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा की तारीख जो है जल्द घोषणा की जा सकती है। अब इसकी परीक्षा की तारीख जो है और एडमिट कार्ड जो है इसके बारे में घोषणा जो है जो परीक्षा कंडक्ट कराएगा उसके उसके द्वारा जो है जल्द ही घोषणा किया जा सकता है। यहाँ पर दिया हुआ है कि मंडल मुख्यालयों पर परीक्षा करने के लिए केंद्र का निर्धारण हो चुका है, अर्थात इसका जो कार्यक्रम है वो पूरा जो है इसकी तैयारी कर ली गई है और 900 केंद्र जो है परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। ये परीक्षा तो हालांकि 18 अप्रैल को थी, इसलिए जो है इसकी तैयारी पूरा कर ली गई है। अब जो है न्यू डेट एग्जाम कब होगा उसको जो है सिर्फ बताना है, उसके बाद जो है हर एक तैयारी कर ली गई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया है कि 900 जो है परीक्षा केंद्रों की तैयारी इसके लिए पंचायत चुनाव के बाद जो है यूपी बोर्ड की परीक्षा से पहले। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो है इसका ये समझिए कि एग्जाम डेट ही दिया है। यहाँ पर दिया हुआ है इसके लिए पंचायत चुनाव के बाद वह यूपी बोर्ड की परीक्षा से पहले तारीख तय हो सकती तय हो सकती है। तो ये जो है यहाँ पर दिया है आपका एग्जाम डेट, एग्जाम डेट। अब यहाँ पर हम बात करें दो मई को जो है पंचायत चुनाव का हर एक काम जो है ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि दो मई को परिणाम इसका आ जाएगा पंचायत चुनाव का, दो मई के बाद काम खत्म हो जाएगा। और आठ मई से जो है यूपी बोर्ड टेंथ और ट्वेल्थ का जो है एग्ज़ाम है। यदि टेंथ और ट्वेल्थ एग्ज़ाम के बाद यदि इसका परीक्षा कंडक्ट कराना होता तो ये न्यूज़पेपर में अभी इतना पहले नहीं दिया होता, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम ख़त्म होगा अट्ठाईस मई को। अब यहाँ पर हम देखेंगे, अब यहाँ पर जो है स्पष्ट आपको दिया हुआ है कि इसके लिए पंचायत चुनाव के बाद जो है या फिर यूपी बोर्ड का जो एग्ज़ाम है टेंथ और ट्वेल्थ का, उससे पहले जो है वो तारीख तय हो सकती है कि इसमें जो है आपका तारीख तय हो जाएगा कि मान लीजिए दो तारीख को पंचायत चुनाव है और आठ तारीख से आठ तारीख को जो है यूपी बोर्ड का एग्जाम है। दो तारीख को जो है दो मई को जो है पंचायत चुनाव का रिजल्ट आएगा। पंचायत चुनाव नहीं है, पंचायत चुनाव का यूपी का पूरा जो है वो रिजल्ट घोषित कर दिया। तो मान लीजिए आपका तीन या फिर चार या फिर पाँच, छः और सात, इस डेट में जो है आपका जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती की परीक्षा जो है वो कभी हो सकती है। मान लीजिए तीन तारीख को भी ना हो तो चार पाँच छः, चार पाँच छः ये जो तारीख है, इस तारीख में जो है आपकी परीक्षा कभी भी हो सकती है। यहाँ पर जो है स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपकी जो है परीक्षा हो जाएगी। फिर आगे देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है कि इस भर्ती की लिखित परीक्षा 18 अप्रैल को होनी थी, सबको पता है, लेकिन दूसरे दिन जो है 19 अप्रैल को जो है पंचायत चुनाव होने के कारण जो है जिला अधिकारियों या फिर बहुत से लोगों द्वारा ऐसा निवेदन किया गया, क्योंकि जो टीचर हैं उनका ही ड्यूटी लगा है तो 18 तारीख को ड्यूटी करेंगे और 19 तारीख को जो है वो चुनाव में कैसे एग्जाम में जो है वो कैसे भाग लेंगे, इसलिए जो है इसकी परीक्षा डेट जो है वो स्थगित कर ली गई, कर दी गई थी। अब नई तारीख जो है वो नहीं प्रस्तावित की जा सकी। बोर्ड परीक्षा 28 मई तक कार्यक्रम जारी हो सक, बोर्ड परीक्षा 8 से 28 मई तक होने का कार्यक्रम जारी हो गया है। आपको पता है कि यूपी बोर्ड टेंथ और ट्वेल्थ की जो परीक्षा है वो 8 मई से स्टार्ट होकर 28 मई तक चलेगी। इस मुताबिक भर्ती परीक्षा की संस्था बोर्ड से संस्था भी बोर्ड इम्तिहान से पहले, यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जो भर्ती परीक्षा है जूनियर एडेड की, यहाँ पर देखिए आप स्पष्ट लिखा हुआ है कि इसी मुताबिक भर्ती की परीक्षा जो है संस्था भी बोर्ड इम्तिहान से पहले, अर्थात यूपी बोर्ड की जो परीक्षाएँ हैं जो कि 8 से 28 मई तक हैं, इस इम्तिहान अर्थात इस एग्जाम से जो है वो पहले लिखित परीक्षा कराने का प्रस्ताव शासन को भेज रही है। तो ये जो है परीक्षा कराने का प्रस्ताव जो है वो शासन को भेज रही है कि इम्तिहान से पहले जो है ये परीक्षा लिया जा सके जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती की। तो यहाँ पे आपको कंफर्म है, आपके पास ज़्यादा दिन टाइम नहीं है, क्योंकि यदि इसको जो है यूपी बोर्ड एग्ज़ाम के बाद लेना होता परीक्षा तो ये नहीं लेता परी, अभी जो है न्यूज़ नहीं बनता, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है कि इम्तिहान से पहले यूपी बोर्ड के इम्तिहान से पहले जो है वो लिखित परीक्षा प्रस्ताव करने को शासन को भेज रही। माना जा रहा है कि शासन की अनुमति मिल जाएगी तो परीक्षा के लिए केंद्र निर्धारण का कार्यक्रम तो पूरा ही हो, हो चुका है, हर एक कार्यक्रम जो है वो पूरा हो चुका है। तो ये जो आपकी परीक्षा हो जाएगी यूपी बोर्ड की परीक्षा से पहले। तो यहाँ पर है आपको ज़्यादा दिन टाइम नहीं मिला है। आप जो है आप भी दैनिक दैनिक जागरण न्यूज़पेपर देखेंगे तो दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का जो है ये आज ग्यारह अप्रैल का जो है ये न्यूज़ है, तो आप वहाँ से जो है आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ज़्यादा दिन आपको टाइम नहीं मिल रहा है, लगभग लगभग एक महीने तो आराम से मिला है, क्योंकि अभी जो है ग्यारह अप्रैल है और मान लीजिए बीस से पच्चीस दिन आपके पास टाइम मिलेगा, क्योंकि ये जो परीक्षा यदि डेट होता भी है तो चार, पाँच और छः इस डेट में जो है वो आपकी परीक्षा हो जाएगी जूनियर एडेड की। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे, आगे जो है यहाँ पर टाइम, तो टाइम हमने आपको बता ही दिया कि टाइम जो है आपका पाँच, छः, सात मई, पाँच छः सात मई इस डेट में जो है वो कभी भी परीक्षाएँ हो सकती है। इसके पहले नहीं होगी क्योंकि इसके पहले जो है पंचायत चुनाव होगा, इसके बाद भी नहीं होगा। यहाँ पर जो है चार पाँच छः कर लीजिएगा, सात को नहीं होगा। यहाँ पर जो है चार पाँच छः, चार पाँच छः, क्योंकि सात को जो है यूपी बोर्ड का, आठ को यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम है, तो उससे पहले जो है परीक्षा केंद्रों का जो है जांच पड़ताल किया जाता है। अब चार से पहले नहीं होगा क्योंकि चार से पहले पंचायत चुनाव है और छः के बाद नहीं होगा क्योंकि छः के बाद जो है यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम है। तो यहाँ से आपके पास चार या पाँच छः ये तीनों डेट में जो है आपका परीक्षा होगा। जल्द ही जो है एडमिट कार्ड पब्लिश कर दिया जाएगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी पब्लिश कर दिया जाएगा कि एग्ज़ाम डेट जो है वो कितने तारीख को। एग्ज़ाम जो है एक ही दिन होगा क्योंकि नौ सौ परीक्षा केंद्र अर्थात नौ सौ जगह जो है जूनियर एडेड भर्ती की जो कोई भी फॉर्म भरा है वो एग्ज़ाम देगा। पाठ्यक्रम की बात करें तो पाठ्यक्रम कोई चेंज नहीं हुआ है, जो आपका वही पाठ्यक्रम था वही पाठ्यक्रम है, पाठ्यक्रम में कोई बदलाव नहीं किया गया है। आप पाठ्यक्रम अच्छे तरीके से जानते होंगे। यहाँ पर बात करेंगे कोविड के कारण, तो देखिए कोविड के कारण किसी भी प्रकार का परीक्षा पे कोई इफेक्ट नहीं पहुँचेगा क्योंकि जो सब एग्ज़ाम है सभी एग्ज़ाम हो रहे हैं। यहाँ तक आप खुद देखिए कि यूपी बोर्ड टेंथ और ट्वेल्थ का जब एग्ज़ाम हो रहा है तो ये परीक्षा कभी भी जो है स्थगित नहीं होगी, इसलिए कि क्योंकि कोविड का केस है। जब स्टूडेंट का पेपर हो रहा है तो यहाँ तो टीचर हैं, तो ये परीक्षा जो है न, न, कोविड के कारण बिल्कुल ही स्थगित नहीं। अब बहुत ही ज़्यादा इसका लहर हो जाए तो उसके लिए हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन कोविड के कारण नहीं हो रहे। इसके अलावा जो है बहुत से परीक्षा हो रहे हैं, एसएससी का हो रहा है, रेलवे का परीक्षा हो रहा है और यूपी का जो है स्टेट का बहुत सारे एग्ज़ाम है। यहाँ तक कि सबसे बड़ा एग्ज़ाम जो है यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम हो रहा है, तो कोविड के कारण कोई स्थगित नहीं होगा। कोचिंग देखिए, कोचिंग जो है वो नहीं खुलेगा, कोचिंग जो है वो नहीं खुलेगा क्योंकि कोचिंग जो है गवर्नमेंट जो है वो बंद कर दी है, कोचिंग जो है गवर्नमेंट बंद बंद कर दी है। तो आप जो भी जिस किसी माध्यम से हो, ऑनलाइन माध्यम से हो, आप जिस किसी भी कोचिंग में जो है आप एडमिशन लिए होंगे तो वहाँ जो है हर एक कोचिंग के जो है लोग ऑनलाइन स्टडी करा रहे हैं, तो ऑनलाइन ही होगा। कोई ये चक्कर ना पड़े कि ऑफलाइन जो है वो कोचिंग होगा तब उसके बाद तो नहीं, आपका टाइम जो है ख़त्म हो जाएगा, टाइम आपके पास नहीं बचेगा और ज़्यादा दिन टाइम नहीं। आज जो है ग्यारह अप्रैल है, लगभग लगभग बात करें तो इसमें उन्नीस दिन बचा है, फिर आगे जो है तो उसमें ज़्यादा दिन बचा ही नहीं है क्योंकि दो तीन दिन है। तो मान लीजिए आपको आपके पास टोटल जो है बीस से बीस बाईस दिन जो है वो बचे हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि कोई क्यूरी हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा, वहाँ से आप हमसे जुड़ सकते हैं। थैंक यू, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.